हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK VERMA ELECTRICAL पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे यानी आपकी Gujrat Metro Rail Corporation Limited की तरफ से, यानी जीएमआरसी की तरफ से एक वैकेंसी निकाली गई है। और नोटिफिकेशन संख्या की बात करें तो नोटिफिकेशन इसके हम यहाँ पर मेंशन की गई है और डेट की बात करें तो 22 दिसंबर 2021 का ही नोटिफिकेशन है। तो चलिए दोस्तों, पूरा वीडियो में विस्तार से बात करेंगे कि क्या क्या प्रक्रिया रहने वाली है, क्या क्या आपको करना होगा। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो कोई भी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और आप हमारे Telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं recruitment notification of O and M professional non executive post निकाली गई है दोस्तों। जो जीएमआरसी आपकी Gujrat Metro Rail Corporation Limited ए आपका फिफ्टी फिफ्टी परसेंट साझेदारी है इन दोनों की, ये सारा यहाँ पर मेंशन किया गया है। और दोस्तों बात करते हैं, और दोस्तों एक बात सबसे पहले आपको यहाँ पर जान लेनी होगी, यानी ये जो ये लाइन आपको जरूर पढ़ लेनी होगी, यानी GMRC invite application for young dynamic and motivated person of Indian nationality of four following category of non executive post for operation and maintenance to be filled up on direct recruitment basis for the period of 5 year initially on contract basis। यानी 5 साल के लिए आपका ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के लिए इसमें वैकेंसी निकाली गई है। ये बात आपको, आपको सबसे पहले जान लेनी होगी। अब बात करते हैं दोस्तों, ऑनलाइन जो आपके स्टार्ट होंगे 22 दिसंबर 2021 यानी आज से स्टार्ट हो चुके हैं और आपका 21 जनवरी 2022 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। और एग्जाम की जो आपकी डेट रखी गई है वो इसमें फरवरी 2022 इसमें मेंशन की गई है। ये थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है, यहाँ पर इन्होंने साफ-साफ लिखा गया है, सब्जेक्ट टू चेंज भी किया जा सकता है। अब बात करते हैं पोस्ट की। तो पोस्ट की यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, एस टी टी ओ यानी स्टेशन या कंट्रोल ट्रेन ऑपरेटर की जो वैकेंसी है वो आपकी 71 वैकेंसी इसमें निकाली गई है। वेतनमान आपका 33,000 से लेकर 1 लाख इसमें रखा गया है। और दोस्तों बात करेंगे क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन इसमें diploma in engineering in mechanical, electrical, computer science और आपका इलेक्ट्रॉनिक डिसिप्लिन आपका होना चाहिए किसी गवर्नमेंट या रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से। एज की बात करें तो 18 से 28 ईयर इसमें रहने वाला है। अब दोस्तों बात करें मेडिकल जो होना है वो आपका ए वन ग्रेड का आपका मेडिकल होना चाहिए जो आप रेलवे कराती। अब फ्रेंड्स आगे बात करते हैं जो सी आर ए की जो वैकेंसी है वो 2500 से 80,000 वेतनमान रखा गया है और आपका, ए, जो वैकेंसी है आपकी 11 वैकेंसी रखी गई है और इसमें आपकी science graduation in physics, chemistry, mathematics discipline, अ, आपका फोर ए रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट या गवर्नमेंट आपका होना चाहिए। 18 से 28 में भी है आपका ए वन ग्रेड का आपका होना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों जेई जूनियर इंजीनियर की जो वैकेंसी है वो 3 वैकेंसी निकाली गई है और डिप्लोमा आपका होना चाहिए, इंजीनियरिंग होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल, अ, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इनमें आपका डिप्लोमा होना चाहिए। और वो आपका मेडिकल की बात करें तो मेडिकल आपका A one category not below three A three के इससे नीचे नहीं होना चाहिए आपका। ए वन और ए थ्री के बीच में आपका मेडिकल होना चाहिए। एज की बात करें तो आपका अठारह से अट्ठाईस इसमें रहने वाली है। अब बात करें दोस्तों मेंटेनर की जो वैकेंसी है वो नंबर ऑफ वैकेंसी तैंतीस वैकेंसी है और इसमें सारी ही जनरल की वैकेंसी है दोस्तों। बात करें इसमें आपको हाई स्कूल या आईटीआई आपका होना चाहिए, electrician fitter electronics from a recognise government institute या आपका रिकॉग्नाइज होना चाहिए आपका, यानी बहरहाल आपके पास आईटीआई और हाई स्कूल आपका होना अनिवार्य है। इसमें दोस्तों यहाँ पर कहा गया है candidate also along with higher qualification in respective disciplines can be can also apply, यानी वो भी अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास डिग्री और कुछ ऊंची क्वालिफिकेशन है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों क्वालिफिकेशन यहाँ पर मेंशन की गई है। जॉब प्रोफाइल आपकी क्या रहने वाली है वो अपने अनुसार यहाँ पर देख सकते हैं, यानी एस टी टी ओ के क्या क्या काम होगा, सी आर ए का क्या काम होगा और जूनियर इंजीनियर क्या काम होगा, वो सारी बातें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। मेंटेनर क्या काम होगा वो सारी यहाँ पर बातें बातचीत या वहाँ पर बताया गया है आपको। प्रोसेस आपको क्या रहना है, like lifts, excavator, track, structure, traction, estimate and आपका मेंटेनेंस, सिग्नलिंग, यानी सारी ये सारे कार्य आपको करने होंगे। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार रहना है दोस्तों। इसमें आपका एग्जाम होगा, आपका रिटन टेस्ट सौ मार्क का होगा और आपका गुजराती लैंग्वेज का जो टेस्ट है वो आपका इसमें बीस नंबर का इसमें होने वाला है। तो ओवरऑल इसमें आपका 120 नंबर की इसमें परीक्षा होने वाली है। अब दोस्तों बात करेंगे इसमें एग्जाम का पैटर्न पूरा स्पेसिफाई किया गया है, यहाँ पर देख पा रहे हैं सभी का अलग अलग है, एस टी टी ओ और सी आर ए का यहाँ पर मेंशन किया गया है। और बाद बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लें एक बार फ्रेंड, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो सकती है, इसलिए मैं थोड़ा शॉर्ट में आपको बता रहा हूँ। मेंटेनर का यहाँ देख सकते हैं, मेंटेनर क्या करना होगा, ये में चालीस क्वेश्चन आपके जनरल नॉलेज से होंगे, टेक्निकल नॉलेज, और आपका बीस क्वेश्चन गुजराती लैंग्वेज से होंगे, और आपका पंद्रह क्वेश्चन आपके होंगे रीजनिंग, पंद्रह क्वेश्चन आपके मैथ से होंगे और दस ये क्वेश्चन इंग्लिश से होंगे, पंद्रह क्वेश्चन बाद बाकी इस प्रकार आपका रहने वाला है। और सिलेबस की ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, सारी जानकारी वहाँ को आपको मिल जाएगी। Penalty for wrong question, wrong question के लिए यहाँ पर दिया गया है तो उसे भी देख लेते हैं। There will be no penalty, यानी आपको नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं रहने वाली है। कट ऑफ स्कोर इस प्रकार से डिसाइड किया जाएगा, वो यहाँ पर सारी जानकारी मिल जाती है। क्वालिफिकेशन इन द टेस्ट, ये सारी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाती है। मेडिकल किस प्रकार से रहेगा वो भी सारी जानकारी यहाँ से देख सकते हैं। और आपका सिक्योरिटी बॉन्ड कितना रहना है वो सारी जानकारी यहाँ पर मेंशन की गई है, कितने साल का बॉन्ड रहना है और कितने रुपए आपको पे करने होंगे बॉन्ड के रूप में, यहाँ पर देख सकते हैं आप।
यानी जो आपको सैलरी मिलेगी दोस्तों यहाँ पर मेंशन की गई है, यानी स्टिपेंड ड्यूरिंग ट्रेनिंग के दौरान आपको जो आपका एस टी टी ओ है उसके लिए तेरह हज़ार रुपये मिलने वाला है और आफ्टर जो आपकी ट्रेनिंग हो जाएगी उसमें आपका पंद्रह हज़ार रुपये प्रति महीने माह के हिसाब से मिलेगा। अब, अब सी आर ए के ग्यारह हज़ार मिलेगा और ट्रेनिंग के बाद आपको तेरह हज़ार रुपये मिलने वाला है। अब जूनियर इंजीनियर के लिए तेरह हज़ार रुपये, बाद में आपको पंद्रह हज़ार मिलेगा और नौ हज़ार रुपये मिलेगा आपका मेंटेनर के लिए, बाद में आपका दस हज़ार पाँच सौ इसमें मिलने वाला है। और बात बाकी छूट वगैरह की बात करें तो ओ बी एस सी के लिए आपके पाँच साल और ओ बी सी के लिए इसमें तीन साल छूट रहने वाली है। आगे चलते हैं दोस्तों, पेमेंट आप पेमेंट जो रहने वाली है आपकी, जो अनरिजर्व के लिए रहने वाली है आपकी दोस्तों छः सौ रुपये रहने वाली है और ओबीसी के लिए तीन सौ रुपये रहने वाली है और एस टी एस टी के लिए आपका डेढ़ सौ डेढ़ सौ रुपये इसमें फ़ीस आपकी रहने वाली है, फॉर्म फीस। और किस प्रकार से आपको फॉर्म भरना है वो सारी जानकारी यहाँ पर मेंशन की गई है। एक बार नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आप अच्छे से एक बार अच्छे से पढ़ लें, तभी आपको अपना फॉर्म फिल करना है। किस प्रकार से पेमेंट करनी है वो सारी जानकारी यहाँ से आपको मिल जा रही है। यानी फॉर्म भरने का सारा प्रोसेस यहाँ यहाँ पर आपको बताया गया है। एक बार अच्छे से नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आप अच्छे से एक बार पढ़ लें फॉर्म, तभी फिल करें। और दोस्तों बात करते हैं, इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं Telegram ग्रुप में मिल जाएगा, वहाँ से इसको अच्छे से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसे भी कोई आपको क्वारी है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल सकते हैं दोस्तों, सारी जानकारी आपको वहाँ से प्रोवाइड कर दी जाएगी। यदि आपका कोई डाउट हो तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ important information Gujarat metro rail corporation limited की तरफ से। उम्मीद है आपके सारे डाउट इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हो गए होंगे। उम्मीद है वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ज़्यादातर इस वीडियो लाता रहता हूँ। तो thank you for watching this video, see you next time.